बच्चों अब हम करते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक, फोर्थ टॉपिक, जिसका नाम है परपेंडिकुलर। तो परपेंडिकुलर होता क्या है पहले हम ये देखते हैं, देन इसके बाद इसके अंदर दो तीन टॉपिक और है उसे करेंगे। तो परपेंडिकुलर देखो, सबसे पहले हमें क्या देखना है, परपेंडिकुलर। मैं तीन टॉपिक है इसके अंदर, इसी वाले में सारे करवा देता हूँ। सबसे पहली चीज़ हमें देखनी है परपेंडिकुलर। हाँ जी, देखो ध्यान से समझना इस टॉपिक को थोड़ा सा। परपेंडिकुलर होता है कि सपोज कर लो मैंने एक लाइन सेगमेंट खींच दी, मैंने एक लाइन सेगमेंट खींची हुई है, चाहे आप लाइन सेगमेंट खींचो या लाइन खींचो उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैंने एक लाइन सेगमेंट ले ली, मान लो ए बी, ओके। अब मैं क्या करता हूँ, इस लाइन के ऊपर कहीं पे भी अगर मैंने 90 डिग्री का एंगल बना दिया तो मैं क्या कहूँगा कि मैंने एक परपेंडिकुलर बना दिया है। तो 90 डिग्री का एंगल मान लो कि आपको कहाँ बनाना है, यहाँ बनाना है, ठीक है। इसको मान लो आपने पॉइंट का नाम दे दिया ओ, ओके। अब इसके ऊपर आप क्या करोगे, 90 डिग्री का एंगल बनाओगे ना, तो 90 डिग्री का एंगल कैसे बनता है, बिल्कुल इससे ऊपर एक स्ट्रेट लाइन बनती है या नीचे बना लो, कोई दिक्कत नहीं। तो हम क्या करेंगे, हमने एंगल्स बनाने सीख लिए अभी मेजरिंग के अंदर, एक स्ट्रेट लाइन ऐसे लगा दी और इसे हम क्या कहते हैं, इस एंगल को यहाँ पे एक पॉइंट ले लो आप पी, ठीक है। अब क्या कहोगे आप, एंगल हमारा जो है B O P, B O P क्या है, एक 90 डिग्री है, ठीक है जी। तो हम इसमें क्या कहेंगे, ये हमारे पास क्या, हमने एक परपेंडिकुलर बना दिया, समझ गए बात। हमने क्या किया, ये एक परपेंडिकुलर बना दिया है, ठीक है। परपेंडिकुलर यानी किसी भी लाइन के ऊपर, किसी भी लाइन सेगमेंट के ऊपर, किसी रे के ऊपर, जिसके मर्जी ऊपर, कोई दिक्कत नहीं। हम क्या कहेंगे, अगर मैंने वहाँ पे किसी पॉइंट पे लेके वहाँ से 90 डिग्री बना दिया तो हम क्या कहेंगे, हमने एक परपेंडिकुलर बनाया। अब क्या एक चीज़ बताओ, क्या मैं इस लाइन पे सिर्फ एक ही परपेंडिकुलर बना सकता हूँ, यानी एक ही 90 डिग्री का बना सकता हूँ? नहीं, मैं तो अगर यहाँ पे सपोज कर लो, यहाँ पे एक पॉइंट ले लेता हूँ क्यू, ओके, और यहाँ से मैंने एक स्ट्रेट लाइन ऐसे ड्रॉ कर दी, ओके। देन अब स्ट्रेट नहीं बनी थी, थोड़ा हाथ से बनती नहीं है, ओके। अब बताओ, ये मैंने मान लिया ये ओ था, ये क्यू, ये आर ले लो। अब मैं कहता हूँ पॉइंट मेरा देखो, एंगल मेरा बी क्यू एंड आर क्या है, ये मेरा बी क्यू और आर क्या है मेरा, ये 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं ना, स्ट्रेट लाइन बना दी है, नीचे मेरी स्ट्रेट लाइन है और ऊपर भी एक स्ट्रेट लाइन बना दी, एक दूसरे को ऐसे ज्वाइन करा दिया, तो क्या हो गया 90 डिग्री। हमने जब अभी, जब हमने अभी, इससे क्या नाम है, प्रोटेक्टर से एंगल्स बनाने सीखे थे, मेज़र करने सीखे थे, तो वहाँ पे भी हमने देखा था 90 डिग्री क्या होता है, बिल्कुल यहाँ पर स्ट्रेट में होता है, यहीं पे होता है। एक बार दिखा देता हूँ आपको, प्रोटेक्टर को याद हो तो हमने क्या देखा था, देखो ये लाइन ये रही और ये 90 डिग्री बिल्कुल स्ट्रेट, ओके ना, इस लाइन के बेस लाइन के बिल्कुल स्ट्रेट ऊपर, तो ये क्या होता है हमारा परपेंडिकुलर। ओके, तो बी क्यू आर क्या होगा यहाँ पे 90 डिग्री। ओके, तो अगर देखो मुझे इसको ये कहना हो कि यहाँ पे देखो ये लाइन के ऊपर मैं कितने परपेंडिकुलर बना सकता हूँ, तो मैं इसके ऊपर काउंटलेस बना सकता हूँ। जितने मर्जी आप पॉइंट डालो और स्ट्रेट लाइन बनाते जाओ, आपके पास क्या बन जाएंगे, उतने ही 90 डिग्री के बन जाएंगे, उतने ही परपेंडिकुलर बन जाएंगे। क्लियर हो गया ना? तो ये था चीज़। अब पॉइंट याद रखना जरूरी नहीं कि वो लाइन ही हो, वो लाइन हो सकती है, लाइन सेगमेंट हो सकती है, वो रे हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। ओके, अब इसके अंदर दूसरा हमारे पास जो टॉपिक आता है परपेंडिकुलर के साथ, उसका नाम है perpendicular lines. ओके, इसे देखना ध्यान से, perpendicular lines. आपको अगर परपेंडिकुलर आ गया है समझ में तो आपको ये बड़े आराम से आ जाएगा। देखिए perpendicular lines का मतलब क्या होता है, परपेंडिकुलर तो हमें लगाना है। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि आपने, आपके पास एक लाइन सेगमेंट है, कोई लाइन है, कोई दिक्कत जो मर्जी हो सकता है। ये एक मैंने ले ली लाइन, ओके, लाइन का नाम दे दिया मैंने एल दे दो, लाइन का नाम दे सकते हैं ना, बिल्कुल एल एम कुछ भी दे सकते हो। ऐसे ही मैंने इसके ऊपर पॉइंट ले लिया ए और बी, ठीक है। अब मैंने क्या किया, इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर लगाना है, लगा देते हैं। जैसे कि सपोज कर लो इस पॉइंट पे लगा देते हैं, ये है ओ, ओके। अब देखो मैंने एक परपेंडिकुलर लगाया उसके ऊपर, सॉरी, ठीक है, स्ट्रेट लाइन खींच के ऐसे परपेंडिकुलर लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं। तो इसका जैसे मैंने नाम दे दिया, मान लो कि ये है ओ और ये हो गया मान लो पी, ठीक है, ओ पी। तो मैं क्या कहूँगा यहाँ पे, इसने जो एंगल बनाया है वो है 90 डिग्री, ठीक है। हमारी लाइन थी एल, एल के ऊपर मैंने क्या बनाया, परपेंडिकुलर ओ पी, ठीक है। अब मुझे क्या बताना है, ये क्या है, एक हमारी परपेंडिकुलर लाइन बन गई है। क्यों? क्योंकि एक लाइन मैंने परपेंडिकुलर बनाई है। तो यहाँ पे इसको लिखूंगा कैसे मैं, इसको देखो जरा कि इसको आपको कैसे लिखना पड़ेगा कि ओ पी क्या है, परपेंडिकुलर। तो ओ पी परपेंडिकुलर का साइन ये होता है, तो इसको कैसे पढ़ रहे हैं, O P is perpendicular to line क्या है मेरे पास, एल। तो ओ पी जो परपेंडिकुलर है हमारे किस लाइन के ऊपर, एल के ऊपर, इसके ऐसे पढ़ेंगे O P is perpendicular to line L. या इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसके अलावा ऐसे भी लिख सकता हूँ कि O P perpendicular to line ए बी, ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हुआ, परपेंडिकुलर का साइन लगा दो, पहले बताना है कि परपेंडिकुलर कौन सा है, देन परपेंडिकुलर का साइन, देन बाद में जिसके ऊपर हमने परपेंडिकुलर बनाया है वो। ओके, अब एक चीज़ बताओ, दूसरी चीज़ करते हैं इसके अंदर। मैंने एक ऐसे बनाया, अगर मैं एक पॉइंट यहाँ पे लूँ और ऐसे बना दूँ तो क्या ये परपेंडिकुलर होगा? यहाँ पे ये वाला, ये वाला परपेंडिकुलर होगा। जब 90 डिग्री ये है तो ये भी तो 90 डिग्री ही होगा ना, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन 180 डिग्री का एंगल बनाती है, याद रखना। जब ये इतना 90 डिग्री है तो बचा हुआ भी तो 90 डिग्री होगा। तो मैंने कहा कि मान लो ये क्यू है और ये आर है, ठीक है, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ कि Q R is perpendicular to line L लिख सकते हैं, या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ कि Q R is perpendicular to line A B लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, दोनों ठीक होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमारे पास एक चीज़ आई कि एक लाइन पे तो जितने मर्जी परपेंडिकुलर बना सकते हैं। परपेंडिकुलर क्या होता है, ऐसे स्ट्रेट लाइन जो 90 डिग्री का एंगल बनाएगी, एंड एज आप ऐसे उल्टा नीचे जैसे मर्जी बना सकते हो, 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए, तो हम उस लाइन को क्या कहेंगे, परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो परपेंडिकुलर क्या था, perpendicular lines क्या था। तीसरा टॉपिक आता है इसके अंदर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स। आप अपनी बुक में जरूर पढ़िए इसको, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स, ठीक है, बाइसेक्टर। आइए सब करते हैं। perpendicular bisector, दो वर्ड है हमारे पास, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। परपेंडिकुलर क्या होता है, ऐसी लाइन जो क्या होगी हमारे 90 डिग्री का एंगल बना के देगी हमें, तो हम क्या कहेंगे वो क्या है, परपेंडिकुलर। बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है, बाइसेक्टर का मतलब होता है किसी लाइन को बिल्कुल आधा, बिल्कुल आधा ब्रेक कर देना, आधा हिस्सा इधर आधा हिस्सा इधर, चाहे वो लाइन हो या कुछ भी हो। हमने क्या कहा, जैसे सपोज करो कोई एग्जांपल ले लेता हूँ, अभी मेरे पास केक है, ठीक है, आपने केक बनाया, इतना ऐसा केक लाया है, ठीक है जी, केक हो गया, मान लो आपने इसको आधा बिल्कुल बीचों बीच काट दिया, तो आपने क्या किया, इसको बाइसेक्ट कर दिया, यानी आपने बिल्कुल हाफ पीस में काटा, आधा हाफ पीस इधर आधा हाफ पीस इधर, तो इसे हम क्या कहेंगे, बाइसेक्ट करना, ठीक है जी। तो परपेंडिकुलर क्या हो गया, 90 डिग्री, और बाइसेक्टर का मतलब क्या हो गया, आधा काटना। तो यहाँ पे काम कैसे चलता है, देखो इस चीज़ को ध्यान से। हमारे पास है एक लाइन लेंगे, एक लाइन सेगमेंट लेंगे। अब देखो एक लाइन सेगमेंट है मेरे पास ऐसे, ओके। अब ये लाइन के पॉइंट है ए एंड बी इस लाइन सेगमेंट के, और ये बिल्कुल इसके बीच का पॉइंट है। कैसे देखो, ये मान लो कि ये लाइन हमारी है टेन सेंटीमीटर की, ठीक है, टोटल में। और ये जो पॉइंट है ओ, ये इसका बिल्कुल बीच का पॉइंट है, बिल्कुल बीच का, ठीक है, यानी कि ए ओ है पाँच सेंटीमीटर, ओ से बी है हमारे पास पाँच सेंटीमीटर, तो टोटल में कितना हो गया बीस सेंट, सॉरी दस सेंटीमीटर। ओके, अब मैंने क्या किया, इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर लगाना है पॉइंट ओ पे, तो मैंने ऐसे लिया, देखो इसको ऐसे लेंगे, ठीक है, इसको ऐसे ले गए। अब मैं क्या कहूँगा कि इसको मैंने क्या कर दिया है, बायसेक्ट कर दिया है। क्यों? क्योंकि मैंने इसको बिल्कुल बीचों बीच जाके इस परपेंडिकुलर ने क्या किया, बायसेक्ट कर दिया। परपेंडिकुलर तो है, साथ ही साथ जहाँ से वो उसने इसको इंटरसेक्ट किया है वहाँ से क्या हुआ, लाइन को आधा आधा ब्रेक कर दिया, ठीक है जी। तो ये क्या हो जाएगा हमारा perpendicular bisector. क्लियर हो गया चीज़। तो perpendicular bisector क्या होगा, जो बिल्कुल आधे आधे हमारी लेंथ में किसी चीज़ को डिवाइड कर दे और 90 डिग्री हो, वो हमारा होगा perpendicular bisector. तो हमारे पास देखो ए ओ हमारे पास क्या आ जाएगा 5 सेंटीमीटर। ओके, ऐसी ओ बी कितना हो जाएगा 5 सेंटीमीटर, क्योंकि हमारे पास जो था ए बी क्या था 10 सेंटीमीटर, तो हमने क्या बनाया, एक परपेंडिकुलर बनाया था हमने ओ पी, ठीक है। तो ओ पी परपेंडिकुलर से क्या लिखेंगे कि O P, O P is perpendicular to A B, but इसको बाइसेक्टर का लगाने का कोई तरीका नहीं है, कोई सिंबल नहीं है। आप O P bisect, O P is perpendicular to A B and यहाँ पे हम बोलेंगे कि परपेंडिकुलर जो है वो है क्या है, perpendicular bisector, क्योंकि उसने इसको हाफ हाफ पार्ट में काट दिया। अब यहाँ पे बच्चों को एक डाउट आ जाता है कि क्या हमेशा परपेंडिकुलर हमेशा बाइसेक्टर होगा? जी नहीं, ज़रूरी नहीं है। सपोज कर लो ये हमारे पास टेन सेंटीमीटर की लेंथ थी, तो मैंने किया क्या है, अगर मैं एक परपेंडिकुलर ऐसे लगा देता हूँ, ठीक है जी, क्यू आर। अब ये बताओ कि क्या ये perpendicular bisector है? जी नहीं। क्यों? क्योंकि बाइसेक्ट नहीं कर रहा, सिर्फ परपेंडिकुलर है। बाइसेक्ट करता तो बिल्कुल बीचों बीच करता ना। तो हम क्या कहेंगे, सारे परपेंडिकुलर, सारे के सारे perpendicular bisector नहीं होते, बस जितने भी perpendicular bisector होंगे वो क्या होंगे, परपेंडिकुलर तो होंगे ही होंगे। ओके, तो ऐसे आप देखो, अब हम इसको थोड़ा सा अलग वे में समझते हैं, जो बहुत ज़रूरी है समझना, थोड़ा सा डायग्राम को, ठीक है। ऐसे मैंने बनाई है, ओके, ये इसका बीच का पॉइंट है ए और बी, ये है ओ, ठीक है, ये है, इधर लिख लो इसको ओ। अब मैं इसको perpendicular bisector बनाना है, तो देखो इसको ध्यान से समझना आप, यहाँ पे आ गया मैं, ठीक है। यहाँ से मैं इसको आगे भी लेके जा सकता हूँ, सही है ना, इसको आगे भी लेके जा सकता हूँ बिल्कुल। तो क्या होगा, इस लाइन को इसने बिल्कुल बाइसेक्ट कर दिया। ये एंगल 90 डिग्री, ये वाला एंगल भी तो 90 डिग्री होगा, और देखो ये भी एक स्ट्रेट लाइन है और ये भी 90 डिग्री बनाएगा, जब कटेगी तो सीधी कटेगी, तो ये भी क्या होगा हमारा 90 डिग्री और ये भी 90 डिग्री। तो यहाँ पे आपने क्या देखा, इस तरीके से भी हमारे perpendicular bisector होते हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया आपके पास जो टॉपिक था परपेंडिकुलर कि क्या है, then perpendicular lines क्या होती है, then perpendicular bisector क्या होते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा बच्चों वो होगा हमारे पास perpendicular bisector के बाद हम ट्रायंगल्स करेंगे। ट्रायंगल से रिलेटेड क्या टाइप्स ऑफ ट्रायंगल्स है, उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ है या उनकी जो क्लासिफिकेशन है वो हम देखेंगे, ठीक है। तब तक के लिए इसे आप ज़रूर कर लीजिए। मैं अगला टॉपिक जल्दी से रेडी करता हूँ, आपका फिफ्थ टॉपिक ट्रायंगल्स, ओके।